हाई फ्रेंड्स आज मैं आपको दिखाऊंगी मसूर दाल की क्रीम बना के और यह जो क्रीम है इसे लगाने से आपके स्किन लाइटनिंग एन वाइटनिंग हो जाएगी यह मैंने मसूर की दार रात भर इसे भीगनों के लिए छोड़ दिया था आप चाहे तो दो घंटे के लिए भीगो सकते है इसको मैं अप मिक्सी में डाल के अच्चे से पीस लूँगी एक स्मूथ वाला पेस्ट बना लूँगी यह देखिए अब इसे मैं एक च्छनी के मदद से चान लूँगी यह देखिए इसे हमें अच्छे से चान लेना है फिर हम इसे चानने के बाद इसमें हमें कुछ चीज मिलाना पड़ेगा और मैं आपको वो बताऊंगी अब देखिए यह मैंने चान लिया है इसमें मैं एट करूँगी दो भीटामिन ए की कैपसूल इसे हम काट लेंगे कैची के मदद से और इसे हम डाल देंगे दो भीटामिन ए के कैपसूल यह देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगे फिर इसमें मैं डालूँगी एक चमच के करीब ग्लेसरिन फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर हम इसमें एट करेंगे यह देखिए पहले हमें इसे अच्छे से मिक्स करना होगा एक स्मूथ सा आपको पेश्ट बना लेना है फिर हम इसमें और एक चीज हमें एट करना होगा वो है एलोवेरा का जेल आप जो रेडिमेट वाला जेल आता है मार्केट से आप वो ले सकते है मैं यह एक चममचली हूँ इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक साथ सुत्रा कंटेरन में रखके आप हम इसे चार से पांच दिन तक इसे अच्छे से यूज कर सकते हैं यह बिल्कुल भी खराप नहीं होगा पांच दिन तक आप इसे यूज कर सकते हैं दिन में दो बार अपने चहरे पे जरूर लगाएगा अब इस प्रिम को दिन में दो बार जरूर ट्राइ कीजिएगा और फिर मुझे बताएगा कि आपको इसका रिजट कैसे मिला सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही मिलती हूं मैं अपने अगली वीडियो के साथ